Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching Psychological factors in training पढ़ेंगे आज Psychological factors में training के types पढ़ेंगे कितने types की training होती है, कितने methods होती है training के और उससे पहले ये समझेंगे कि training के लिए हमें किस तरह की practice की requirement होती है सबसे पहले आता है actual practice actual practice मतलब जब हम actually में involved होते हैं learning के टाइम पे सिरफ देखनी रहे होते बैठके actively हम involved होते हैं जैसे अगर आप खाली वीडियो देख रहे हो किसी चीज को यूज करने की तो वो actual practice नहीं है वो passive learning है लेकिन अब actually में आपको साथ साथ कोई करवा रहा है और आपको बता रहा है और अपने साथ साथ आप उसको करके भी देख रहे हो उसको बोलते है actual practice तो class lecture जो होते हैं videos और manuals होती है वो जो है वो actual practice नहीं होती है उसमें आप खाली पढ़ते हो actual practice बोलते हैं जिससे हमारी जो learning है वो और effectively होती है मास्ट and distributed practice का मतलब मास्ट का मतलब होते है कि हम काफी long hours के लिए कोई चीज देख रहे हैं यहां पढ़ रहे हैं we are training for long hours together मतलब एक साथ बैठके आप काफी घंटों तक किसी चीज को समझ रहे हैं वो तो हो गया मास्ट distributed मतलब आपने अपने time को थोड़ी थोड़े hours में divide कर दिया है आपने शुरू में थोड़ा घंटा अपने training करी फिर ब्रेक ले लिया फिर थोड़ी सी training करी फिर ब्रेक ले लिया उसको distributed बोलते हैं तो जब हम बहुती complex problems को समझते हैं तो हमें mass practice चाहिए होती है मतलब हमें क समझने की जरूद नहीं है तो उस टाइब की learning में हम अपने hours को distribute कर सकते हैं तो जैसे school learning में जाधा तर distributed practice की recommendation दी जाती है distributed practice में क्या होता है कि आप दो गंटा पहले पढ़े फिर ब्रेक हो गया फिर दो गंटा पढ़े ऐसे आपको exam के लिए पढ़ने के लिए भी बताया जाता है जो की जाधा effective है longer hour periods क्या होता है उसमें एक तो आप थोड़े से वो हो जाते हो टायर्ड हो जाते हो दूसरा यह होता है कि longer hours पढ़ने से आपका जो mind है वो उसमें बहुत जादा एक तो चीज़ें इखटी हो जाती है फिर आता है whole and part learning whole and part learning का मतलब है कि आप चीज़ों को together whole याद करो as a whole या उसको break करके parts में करो तो चोटे-चोटे टुकडों में बाट के समझने चाहिए चीज़ें या उसको एक साथ खतम करके ही उठना चाहिए इसको बोलते है whole and part learning तो यह depend करते कि आप जो चीज़ लर्न कर रहे हो या जो आप समझने की कोशिश कर रहे हो क्या वो चीज़ें टुकडों में बाटने लाइक है क्या वो कोई जैसे आप math का कोई derivation कर रहे हो derivation एक ऐसा सम होता है जिसको शुरू से लेके end तक करना होता है ऐसा नहीं है कि हम उसको बीच में करके छोड़ दें फिर हम सोचे कि अभी हम break ले लेंगे बाकी पार्ट बाद में करेंगे फिर वो connection टूट जाता है flow टूट जाता है तो कुछ चीज़ें हैसी होती है जिसे हमें completely खतम करना होता है और कुछ चीज़ों में आप parts में divide कर सकते हो जैसे English grammar आप कर रहे हो तो आप उसको parts में divide कर सकते हो कि दो चीज़ें आज पड़ी दो चीज़ें कल पड़ी इस टाइप से but when the task involves low organization part training method is more efficient तो आपके task में अगर बहुत थी highly organized task है आपका तो उसमें तो आपको completely वो task पूरा खतम करना चाहिए लेकिन अगर low organized है या low organization है टास्क में तो आप उसको parts में भी divide कर सकते हो तो लेकिन mostly psychologists they try to combine both the methods ऐसा नहीं है कि कोई एक method दूसरे से ज़ादा बेटर है then coming to transfer of training this refers to the extent that skills learned during training are transferred to the actual job तो जो भी आप skills training में सीख रहे हो वो आपके actually आप अपनी job में यूज़ कर रहे हो जिसको बोलते हैं transfer of training यह दो तरीके हो सकता है either positive or negative positive होता है जो training से आपकी performance में help मिलती है कुछ चीज़ें आपको नहीं आती थी आपने training ली और आपने इसको सीख लिया और आपने उसको अपने performance में यूज़ करा बट अगर negative transfer हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपको जो आता था आप वो भी भूलते जा रहे हो तो suppose आपको already कुछ चीज़ें आती थी और आपको training में कुछ और चीज़ें सिखा दी और both the things are interfering with each other उसकी वेज़ासे आप अपना पुराना काम भी जो अपने तरीके से करते थे वो नहीं कर पा रहे हो उसको बोलते हैं negative transfer there are many factors on which transfer training depends तो कुछ ऐसे factors हैं जिसमें transfer of training depend करता है एक तो यह है कि there is a close correspondence between behavior and attitude taught तो जो चीज़ training में सिखाई जा रही है और आपका behavior अगर दोनों चीज़ों के बीच में closeness है तो positive transfer होने के chances बहुत रहते हैं suppose आपका खुद का behavior भी ऐसा है कि आपको आप computers पर काम करना जादा पसंद करते हो आप IT का use करना जादा पसंद करते हो instead of manual work और आपको ट्रेनिंग भी इसी तीज़ की दीर आ रही है कि आप कैसे software का use कर सकते हो तो आपका attitude और आपका behavior ट्रेनिंग से match कर रहा है correspond कर रहा है तो इसलिए आपको जो positive transfer होगा उससे आपको और चीज़े अच्छी सीखने को मिलेंगी there is a little similarity between training and environment and work environment then negative transfer take place कई बर यह होता है कि जो ट्रेनिंग दी जाती है वो real life में actual life में वो चीज़ अपलाई करना बहुत जादा impossible होता है training में वो बहुत चीज़े आपको ऐसी बता देते हैं जो सुनके लगता है बहुत अच्छा है लेकिन actually में जब आप उसको real life में अपलाई करो तो वो possible नहीं हो पाता तो उस case में negative transfer होता है क्योंकि आप कोशिश करते हो उस चीज़ को अपलाई करने की लेकिन आप करने ही पाते हो negative transfer occurs when older skills conflict with newer skills तो यह वो retroactive interference की तरह ही है कि आपका कोई पुराना याद किया हुआ skill आपके नए skill में conflict कर रहा है आपको interfere कर रहा है नए चीज़े जैसे proactive and retroactive memory में होता है कि आपकी कोई नए चीज आपने कोई नए language सीखी तो आपको पुरानी language में confusion हो रही है यह आपने कोई पुरानी लैंग्वेज ऐसी सीखिए जिसके अब नई लैंग्वेज नी सीख पा रहे तो यह इसको negative transfer बोलते हैं Then comes the age, older workers particularly over 50 years of age find it difficult to transfer learning तो हमने कई बैर ऐसे सुना है कि जब बहुत जादा यह जाती है तो हम कोई नया skill सिखा है तो उनको बहुत time लगता है सीखने में तो यह भी एक point यहाँ पे कह रहे हैं कि जो older age के जो हो जाते employees उनको अगर आप नई technology और नई चीज़ सिखाने की कोशिश करो अपने working environment में तो उनको difficulties बहुत होती हैं उसको adapt करने में आज कल computer stimulation का बहुत यूज हो रहे हैं जैसे कि हम actually आपको क्या किया रहता है कि artificially created environment होता है जिसमें आप जैसे virtual reality होता है जिसमें आपको training दी जाती है तो आपको ऐसे लगता है कि आप real life उसमें training ले रहे हो तो आप वह सोड़ा ऐसा training को और ज्यादा इफेक्टिव और इंट्रेस्टिंग मना देता है जैसे हमने यह सुना हुआ है देखा हुआ भी है जैसे जिन लोगों को flight की training दी जाती है उनको पहले computer training का feedback लेने से क्या होता है कि आपको help मिलती है अपनी training methods को और improve करने की तो it helps the trainee to correcting and changing any inappropriate behavior आप भी feedback दे सकते हो trainees को जब आप उनकी assessment करते हो training के बाद एक test होता है assessment होती है उसके बाद आप उनको feedback देते हो तो आप अपने लिए feedback ले सकते हो आप उनको भी feedback दे सकते हो जिससे वो अपने आपको improve कर सकते हैं तो अब आते है training methods पे बहुत सारी ऐसे training methods है जो आपने खुदने भी करे होंगे अपनी जॉब में या अपने सुने भी होंगे एक होता है on the job training जिसमें आप job भी कर रहे हो साँ-सा तो आप training तो उसमें क्या होता है कि आप जो है वो जॉब भी कर रहे हो और साथ में सीख भी रहे हो इट इस चीप किसलिए क्योंकि एक्स्ट्राइफट ने लगाने पड़ते हैं सासाथ आपका कंपनी का काम भी हो रहा है सेपरेट ट्रेनिंग फैसिलिटी यह सेपरेट कोई स्टाफ न बने व्पवासर आपको सीख निफा जा रहा है जो आपको चांस शर्हें होता है कि आपको बदाय कुछ और और आपको करना कुछ ऑर है तो परफॉर्मेंस इसमें और बैटर ही हो जाती क्योंकि आप आर्छ वर्क कर रहे हों घोंकि आपकी जो आपसे रिलेटिटेड होते ह कर रहे हैं उसी चीज की ट्रेनिंग दी जा रही है फीडबाइक इमेडियेटली मिल जाता है क्योंकि आपकी परफॉर्मेंस उसी के साथ साथ ही दिखना शुरू हो जाती है इसके कुछ कंसर्ण्स हैं कंसर्स यह है डाट वर्कर्स और सुपरवाइसर है खाल टेक टाइम ऑट और रेगुलर वग्णे ट्रेन ट्रेइनिंग तो अब जैसे आपका जो मेंटर ए उसको अपना काम चोड़के आपको ट्रेनिंग देना पड़ता तो यहाँ पर कभी कभी मेंटर जो है वो इतना जादा response नहीं देते हैं इतना जादा involved नहीं होते हैं वो कोशिश करते हैं कि आपको काम दे के अपना काम करने चले जाए और वो आपको help नहीं करते हैं तो यह कई बारी expensive भी हो जाता है इस तरीके से productivity डाउन जाने लगती है certain jobs giving an untrained employee access to hazardous machinery कई बारी रिस्क का भी बड़ा factor आजाता है कोई नया employee आया उसको आपने डिरेक्टली उस चीज को handle करने के लिए बोल दिया जो उसके लिए भी रिस्की है और दूसरों के लिए भी रिस्की है तो जहांपी जैसे machines वेगारा का काम होता है है chemicals का काम होता है तो वहां पर यह on the job training बहुत रिस्की हो जाती है यूजुली दे ट्रेनर्स और current workers ट्रेनर्स कौन होते हैं जो current workers होते हैं जो वहां काम कर रहे होते हैं वह अपने job में expert होते हैं पर अपने काम में expert होना और दूसरे को training देने में बहुत फरक है आप अपने काम में बहुत expert हो सकते हो पर जरूरी नहीं है कि आप बहुत अच्छे teacher या trainer हो तो कई पर वह दिक्कत आज़ती है जो mentor होता है वह अपना काम तो बहुत अच्छा कर लेता है लेकिन वह अपने training को ढंग से बता नहीं पाता है और training को यह फील होता है कि उसको बताया नहीं है डंग से सिखाया नहीं जा रहा है तो यह कुछ concerns है on the job training के फिर आते हैं वेस्टिबूल ट्रेनिंग तो वेस्टिबूल ट्रेनिंग में क्या होता है सिमूलेटड वर्क प्लेस अलग से एक एंवार्मेंट वर्क प्लेस एंवार्मेंट सेपरेट ट्रेनिंग फैसिलिटी बनाई जाती है जो सिमूलेटड टाइप का होता है एंड इसको वेस्टिबूल ट्रेनिंग कहते हैं तो यहां पे एक्विपमेंट्स वगहरा पड़ी होती है जो आपने एक्चुली में जाके यूज करनी है अपने काम में वो सारी एक्विपमेंट्स नकली एक लाप टाइ सीख रहे हो या कोई उसके पार्ट्स के बारे में सीख रहे हो तो आपको एक ऐसी जगा ले जाएंगे जहां पर पुराने पार्ट्स रखे होंगे ट्रक के और वो आप आपको बताएंगे कि इसका मतलब यह होता है यहां जुड़ता है ऐसे होता है तो वो वेस्टी व्यू को लॉस हो जाएगा क्योंकि अपको सेपरेटली एक फैसिलीटी मेंटेन करने परती है त्रेनिंग के लिए और दूसरी चीजी है कई बार उसमें ऑपसुलीट एक्विपमेंट भी रख देते हैं पुरानी खराब पड़ीवी चीजे रख देते हैं आपको समझाने के लिए ट इंस्ट्रक्शन्स, CAI का क्या है प्रोग्राम लर्निंग का कॉंसेप्ट एस्किनर का जहां पे सौफ्टवेर जो है जिस सौफ्टवेर को आप यूज कर रहे हो जिसके दुरू आप सीख रहे हो वो आपके इंस्ट्रक्टर की तरह काम करेगा और वो आपको दिरे-दिरे ए सुनके आप कर रहे हो तो आप इसमें पूरी तरीके से actively involved हो आप अपने speed में काम कर सकते हो आप जितना दीरे चलोगे उतना दीरे instruction आपको instructions मिलेंगी जब आप एक task एक level पूरा कर लोगे तब आपको दूसरे level तक भेजा जाएगा feedback आपको immediate मिलेगा उस case में ये एक private tutor की तरह हो जाता है क्योंकि वह individualized instruction सबको अपने अपने computers पर बिठाके अपने अपने software दे दिये जाते हैं it can be used with any number of employees तो यह बहुत सारे employees को एक सार ट्रेंड करने के लिए यूज हो सकता है net based training net based training is like a distance education distance education मतलब एक जगा पर एक सर्वर है central server है जहां से सबके पास instructions जा रही है वो CIA की तरह ही होता है एक ही Net server एक ही जगा से सारे जितने भी लोग हैं सबके पास common internet या server की through instructions जा रही है और वो सारे अपने अपने पर्टिकुलर जगाओं पर बैट के training ले रहे हैं जैसे हमने computer added में पढ़ा था इसकी advantages वही है same और यह same time at the same time it is 20% to 35% lower in cost तो यह cost में low है लेकिन advantages वही है मतलब यह और बेटर तरीका है कहने का मतलब यह है cost में भी कम है और advantages भी है सारी जो computer based computer aided instructions की advantages होती है behavior modification techniques में क्या होता है behavior modification में वही reinforcement का concept आ जाता है कि workplace में आपको क्या होता है जो psychologist होता है एक assessment वह बनाता है works psychologist make an assessment जिसको हम बोलते है performance audit जिसमें आपके behavior को assess किया जाता है यह जो performance audit assessment होती है इससे उनको यह पता चलता है कि हमें कौन सा behavior modify करना है employee का जिससे वह और ज्यादा better काम कर सके उसकी जो performance है वह और efficient बने और उसी के base पे employees are rewarded उनको rewards दिया जाते है employees को punishment का use बिलकुल नहीं होता है behavior modification के लिए only rewards और reinforcement का use किया जाता है then coming to business games, business games try to simulate a complex organizational situation the aim of business game is to develop problem solving and decision making skills तो आपके problem solving और decision making skills को enhance करने के लिए यह training दी जाती है business games वाली इसमें दो teams में divide कर दिया जाता है trainees को और एक hypothetical problem दी जाती है एक imaginary situation दी जाती है जिसकी कुछ problems होती है उनको अपनी thinking के through hypothetical thinking और problem solving के through उस problem को solve करना होता है business games have been found to help management trainees management trainees को experience मिलता है इससे decision making का team work का role taking का experience मिलता है किस तरीके से वो अपना role play करते है एक leader का या एक boss का ठीक है techniques to handle stress stress कैसे handle करना इसका इन्होंने बोला है author ने कि आप एक आप television series देखेंगे the apprentice उसमें आपको यह दिख जाएगा कि किस तरीके से business games use करी जाती है then comes role playing role playing में उनको एक particular role दे दिया जाता है उनको वो role act करना होता है उनको यह मानना होता है belief करना होता है कि वो एक situation में और वो अपने role को play करेंगे उसमें और उस role को play करते वे वो problems को solve करेंगे तो वो एक role play एक make believe play की तरह होता है जिसमें trainees अपने आपको उस role में लाके उस particular problem को solve करने की कोशिश करते है then diversity training में क्या होता है इस चीज की training दी जाती है कि जितने भी अलग अलग diverse जगाओं के लोग है company में चाहिए वो एक ethnic group अलग हो चाहिए वो किसी अलग gender के हो उन सब को किस तरीके से respect करना है और कैसे उनके साथ आपको एक common background बना के चलना है तो ethnic and caste prejudice जो होता है किसी किसी companies में हमने देखा है कि कई बारी caste prejudice बहुत होता है कि वो उस caste के लोग है उनसे उनसके साथ नहीं बैटना है उस caste के लोग है sexual discrimination बहुत होता है कि जो women है उसको इतना जादा highly respectable way में नहीं देखा जाता है so diversity management to reduce ethnic prejudice and sexual discrimination यह सब चीज़े कम करने के लिए diversity training दी जाती है और वहां पर उनको यह समझाया जाता है कि अपने आपको दूसरे minority group की तरह रख कर देखो अपने आपको उस person की जगा रख के देखो जिसके साथ discrimination हो रही है और यह lectures के through videos के through role playing sensitivity training इन सब की through किया जाता है जिससे उनको यह समझ में आता है कि हमें workplace पे discrimination बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए फिर आता है career development and planning इसमें वो stage wise करते हैं जैसे हमारी life में यह तीन stages होते हैं जब हम अपने career के बारे में सोचते हैं एक होती है establishment stage जो हमारी young adulthood में होती है कि हमने अपने आपको कहीं establish करना है अच्छे career में दूसरी होती है maintenance stage जहां पे अपने आपको हमने maintain करना है और आगे बढ़ना है और last में होती है decline stage जब हम finally retirement की तरफ जा रहे होते हैं तो company की भी responsibility होती है कि हमारी जो transitional stages होती है करियर में उसी के according हमें opportunities मिले तो अगर कोई establishment stage में है तो उसको उस time पे सीखने को जादा से जादा चीज़े मिले वह अपने skills improve कर सके वह learn कर सके उसको अलग-अलग type के काम देने चाहिए ताकि वह जादा से जादा सीख सके maintenance stage पे उसको अपने आपको self actualize करने का मौका देना चाहिए अपने आपको proof करने का कि highest अपने potential को show करने का और decline stage पे employees को counseling service या दूसरों की help करना stress से cope कैसे करना है इन सब चीज़ों की training देनी चाहिए तो यह जो training है according to stage बदलती रहती है कि आप कौन सी stage में और कौन से age में हो तो young adulthood होता है जब हम establishment stage पे होते हैं this starts from जैसे आप pass out होते हो अपने college से तो approximately आपके 20 years start होके 40 years तक जाता है then 40 to 60 में आपका maintenance stage होता है 60 अब आपका declines stage आना शुरू हो जाता है 60 या 50 आप मानलो जिसके बाद आपको retirement के बार में सोचना होता है 55 and all so यह सारी टाइब की training होती है अब इसके बाद एक बहुत ही important type की training आती है जिसको हम बोलते है sensitivity training जो कि हम next video में discuss करेंगे जैंक्स वर वाटिंगे